पढ़ ही नहीं रहे। यहाँ पर चार्ज कैरियर केवल इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक। अब जो रेजिस्टेंस है किसी कंडक्टर का, किसी मटेरियल का, वो टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है। किस तरह से डिपेंड करता है उसको समझने के लिए हमें मटेरियल की एक स्पेशल प्रॉपर्टी होती है, पहले उसको समझना होगा, है ना। उस प्रॉपर्टी को कहा जाता है temperature coefficient. Temperature coefficient of resistivity, है ना। इसको हम लोग अल्फा से डिनोट करते हैं। जिस तरह से थर्मल एक्सपेंशन में हम लोग एक थर्मल एक्सपेंशन कोएफिशिएंट पढ़ते हैं, लीनियर एक्सपेंशन कोएफिशिएंट पढ़ते हैं अल्फा, बिल्कुल उसी टाइप का ये भी होता है। इसको इस तरह से डिफाइन किया जाता है, it is fractional change in resistivity per unit change in temperature. तो इस तरह से अल्फा को डिफाइन किया जा सकता है फ्रैक्शनल चेंज इन रेजिस्टिविटी। ये हो गया fractional change per unit change in temperature, है ना। तो यहां से देखेंगे d rho by rho is equal to alpha into d T, ऐसे लिख सकते हैं। अगर इनको इंटीग्रेट कर दिया जाए तो मान लेते हैं T1 temperature पर रेजिस्टिविटी है रो 1 और T2 temperature पर रेजिस्टिविटी है रो 2, है ना। तो जब इसको इंटीग्रेट किया जाएगा तो ये आएगा लॉग में, है ना। तो आएगा log rho 2 by rho 1 is equal to alpha into T2 minus T1, dt का इंटीग्रेशन t, limit रख देंगे T2 minus T1, है ना। तो यहां से लिख सकते हैं rho 2 is equal to rho 1 e power alpha into T2 minus T1, यहां से ये आ जाएगा, है ना। मतलब rho 2 by rho 1 is equal to आएगा e power alpha T2 minus T1, तो रो 2 के वैल्यू इतनी आ जाएगी। ये किसी भी टेम्परेचर के लिए वैलिड है, लेकिन जब टेम्परेचर डिफरेंस बहुत ही कम हो, मतलब टेम्परेचर में जो चेंज हुआ है ये बहुत स्मॉल हो, when T2 minus T1 means delta T is small, जब ये स्मॉल होगा तो हम लोग क्या करेंगे कि एक्सपोनेंशियल का जो एक्सपेंशन होता है, इस एक्सपेंशन को यूज करेंगे। एक्सपेंशन होता है 1 plus alpha into T2 minus T1 plus, और आएगा आगे आएगा higher power of T2 minus T1 और अल्फा, है ना। अल्फा की वैल्यू बहुत ही कम होती है, जब इसकी वैल्यू बहुत ही कम होगी यानी 10⁻³ -4 ऐसे कुछ होगा, है ना। और टेम्परेचर डिफरेंस मान लेते हैं कि ये जो है ये मतलब 50 डिग्री के आसपास हो या 50 डिग्री से कम हो, तो हायर पावर जो है बहुत ही छोटा होता जाएगा, 1 के रिलेटिव में बहुत छोटा हो जाएगा। तो आगे के जो टर्म्स हैं इनको हम लोग नेग्लेक्ट कर देते हैं, है ना। तो इनको नेग्लेक्ट कर देते हैं तो फाइनल जो रिजल्ट आता है rho 2 is equal to rho 1, 1 plus alpha into T2 minus T1। तो ये जो फॉर्मूला है ये हमें याद रखना है। तो ये जो रेजिस्टिविटी है जो कि मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है वो टेम्परेचर पर डिपेंड करता है, और अगर ये टेम्परेचर पर डिपेंड करेगा तो रेजिस्टेंस भी सर्टेनली टेम्परेचर पर डिपेंड करेगा। तो कह सकते हैं also resistance R2 is equal to R1 1 plus alpha into T2 minus T1, है ना। यहां पर ध्यान रखना है कि rho 2 is resistivity at temperature T2 and rho 1 is resistivity at temperature T1। उसी तरह से जो R2 होगा ये कह सकते हैं रेजिस्टेंस एट टेम्परेचर T2 और जो R1 है ये है resistance at temperature T1। Alpha जो है जैसा कि बताया थर्मल एक्सपेंशन कोएफिशिएंट होता है, है ना। तो जैसे कॉपर एक कंडक्टर है, इसके लिए अगर बात करें तो इसके लिए जो रेजिस्टिविटी होती है टेम्परेचर के साथ में कुछ इस तरह से चेंज होता है। जबकि कोई सेमीकंडक्टर की बात करेंगे तो सेमीकंडक्टर में जो रेजिस्टिविटी है टेम्परेचर के साथ में अलग तरीके से चेंज होती है, है ना। सेमीकंडक्टर में अलग ही केस होता है, उसमें क्या होता है कि हीट लॉस का कोई चांस नहीं है। उसमें क्या होता है कि जैसे टेम्परेचर बढ़ाया जाता है तो टेम्परेचर बढ़ाने से चार्ज कैरियर जो है वो बढ़ जाते हैं कई बार, और जब चार्ज कैरियर बढ़ जाएंगे तो रेजिस्टिविटी उल्टा घट जाती है। जबकि कंडक्टर में क्या होता है कि टेम्परेचर बढ़ाने से जो है वो जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो और भी ज़्यादा एनर्जी एक्वायर कर लेते हैं, और जब टकराते हैं तो और ज़्यादा एनर्जी लूज करते हैं, यानी हीट लॉस और ज़्यादा होता है, है ना। तो कहते हैं कि उस केस में रेजिस्टिविटी जो है, जो रेजिस्टेंस है वो बढ़ जाता है। तो कंडक्टर के केस में अलग होता है और सेमीकंडक्टर के केस में अलग होता है। हम लोग ये जो केस पढ़ रहे हैं ये कंडक्टर के लिए पढ़ रहे हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना।